तो हेरे दोस्तों मैं है आपका दोस्त दोक्टर जांगीद काफी फिमेल्स हमारे पास में आते हैं और बोलते हैं कि दोक्टर I have severe dandruff can it cause hair loss or not I have hair loss for last six months तो देखिए dandruff का एक थोड़ा सा oil बन रहा है स्काल पर ज्यादा oil बन रहा है तो वह oil पार्ट प्लस कुछ डर्ट कुछ आपका जो dead skin होता है dead tissue होता है वह होला है और उसके उपर के सकते हैं कि fungus का infection यह बेसिकली आपका dandruff होता है वही सारा dandruff आपके skin में जा सकता है बिल्कुल deep नहीं जा पाएगा बिकोज है जो roots होती है काफी नीची होती है तो इन जनर्र में कह सकता हूं कि आपका dandruff ज्यादा है एक्सेसिव dandruff है तो उस condition में थोड़ा बहुत हो सकता है कैसे जैसे आप ज्यादा स्क्रेच करते हो तो उस condition में क्या होग यह सारे होते हैं जो एक minor role कह सकता है कि hair loss में होता है लेकिन major role कभी भी dandruff कर नहीं होता है तो अगर आपको लगता कि आपको dandruff है साथ में सीवर hair loss है तो आपके जो दूसरे regions को न कौन से होते है hair loss के उसको हमें rule out करना हो पड़ेगा hair loss के लिए मैं एक छोटा से वीडियो बनाया है जो आपको जरूर देखना चाहिए इसको में डिस्क्रिप्शन में मैंने इसको link दे रखा है वो जरूर देखिए तो हाँ dandruff को control करना बहुत जदा जरूरी है और साथ-साथ में जो अलग कोई कोज बनता है आपके लिए hair loss को उसको भी ठेक करना जदा जरूरी है तो आपके लिए clear हो गया होगा थैंक यू subscribe to skin cure and press the bell icon to never miss an update